Good morning students, EAD online classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो स्टूडेंट फर्स्ट ऑफ मई से आप लोगों के लिए नए ऑफलाइन बैचेस देहरादून ब्रांच में electrical engineering के लिए जेई में आपके स्टार्ट होने जा रहे हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी भी REGISTRATION नहीं किया है, आप लोग REGISTRATION कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन EAD ONLINE CLASSES से। बाकी फर्स्ट ऑफ मई से आप लोगों का सेशन स्टार्ट हो जाएगा, एक मई से आप लोगों की क्लास स्टार्ट हो जाएगी। लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हम लोग शॉर्ट नोट्स को बना रहे थे फ्लिप फ्लॉप के लिए। जनरल दो फ्लिप फ्लॉप को हम लोग लेकर चले थे। पहले बेसिक इंट्रोडक्शन हमने फ्लिप फ्लॉप का देखा था। इसी में हमने सबसे पहले बात की थी कि फ्लिप फ्लॉप एक सिक्वेंशियल सर्किट होता है, तो बेसिक आइडिया सिक्वेंशियल सर्किट का देखा। कॉम्बिनेशनल के साथ फीडबैक लगाने से बना था, तो हमने कॉम्बिनेशनल को भी समझा था। फिर बात आई आप लोगों की, यहाँ सबसे पहली जो टर्म होती है वो लैच थी। लैच पर फीडबैक लगाया तो फिर फ्लिप फ्लॉप बना। फ्लिप फ्लॉप में भी हमने बेसिक फ्लिप फ्लॉप देखा एस आर और जे के। लैच में हमने बेसिक लैच देखा था S R latch by using NAND और नॉर, जिसमें हमने साफ-साफ कहा था कि नैंड वाले सर्किट को हम प्रेफर नहीं करते, हम लोग जनरली जो प्रेफर करते हैं वो नॉर वाले सर्किट को करते हैं। ठीक है, फिर बात आई थी स्टूडेंट आप लोगों की एस आर फ्लिप फ्लॉप की, तो यहाँ हमने एस आर फ्लिप फ्लॉप को देखा भी था। इसके लिए हमने कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी देखी थी, सर्किट भी देखा था, इसका ट्रूथ टेबल भी देखा था। ऐसे जे के फ्लिप फ्लॉप भी देखा था, तो सर्किट भी देखा था, ट्रूथ टेबल भी देखा था, और इसके लिए आपकी ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी देखी थी। ठीक है, इसी सीरीज में मैं और आगे बढ़ता हूँ स्टूडेंट, इसी सीक्वेंस में और आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट जो आप लोगों का फ्लिप फ्लॉप आता है वो है स्टूडेंट आप लोगों का डी फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, यहाँ मैं जनरल बात करता हूँ अगले फ्लिप फ्लॉप की अब, कि नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप को देखते हैं स्टूडेंट, तो ये हमने कहा डी फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, देखिएगा यहाँ से हमने क्या कहा, नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप आपका डी फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, अब डी फ्लिप फ्लॉप को लेकर चलते हैं कि डी फ्लिप फ्लॉप में था क्या स्टूडेंट आपका। तो ये हमारा क्या था, एक तरह से एडवांसमेंट था, चेंज था एस आर फ्लिप फ्लॉप में। और क्यों ये चेंज किया गया था, यहाँ से हमने कहा भी था कि एस आर फ्लिप फ्लॉप में क्या थी आप लोगों की, दो हमारी कैसे थी, अनप्रिडिक्टेबल स्टेट थी। ठीक है, कि यहाँ से मैंने क्या कहा कि दो ऐसी स्टेट थी जो डिफाइन नहीं थी या सही से नहीं थी। ठीक है, इन दो स्टेट में हमने कहा भी कि पहला स्टेट था कि जब S is equal to zero और आर इज इक्वल टू भी जीरो था। ठीक है, वहीं दूसरी स्टेट हमने देखी थी कि यहाँ पर हमने क्या कहा था, S is equal to one और are is equal to one. ठीक है, तो मैंने यहाँ क्या कहा था कि जब दोनों इनपुट जीरो थे तो नेक्स्ट स्टेट हमारी सेम कैसे आती थी जैसे प्रीवियस स्टेट थी। ठीक है, वहीं जब दोनों बराबर थे तो हमने साफ-साफ कहा था कि जो नेक्स्ट स्टेट आएगी वो कैसी होगी, एक इनवैलिड स्टेट होगी, वो एक वैलिड स्टेट नहीं आती है। ठीक है, तो ये बात थी आपकी डी फ्लिप फ्लॉप की। अब इसके हिसाब से ही फिर हमने कहा कि फिर इसको चेंज किया कैसे गया। तो जब डी फ्लिप फ्लॉप बनाया गया तो इसमें सिंपल क्या रखा गया स्टूडेंट आपका कि S is equal to D रखा गया, ठीक है, और यही हमने R is equal to देखा तो ये आया आप लोगों का डी बार। मतलब एस आर फ्लिप फ्लॉप में हल्का सा चेंज हमारा किया गया। मैंने फॉर एग्जांपल कहा भी यहाँ से कि आप नैंड से बनाइए, नॉर से बनाइए, कि अगर हम नॉर्थ से ही सर्किट को मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ तो कुछ इस तरह से सर्किट आया, ठीक है, कि अगर मैं पहले सर्किट को देखता हूँ एस आर फ्लिप फ्लॉप के लिए तो ये आ गया क्यू एन बार, ठीक है, यहाँ आप लोगों का होता था एस, ठीक, फिर इसी तरह से नीचे से भी सर्किट को देखते हैं तो ये हमने कहा कि ये इस तरह से दूसरा नॉर गेट लग गया, ठीक है, ये आ गया आप लोगों का Q N. Cross coupled connection किया तो ये हमारा लैच बन गया, ठीक है, और इसी पर अगर क्लॉक लगा देते हैं तो ये बन गया आप लोगों का फ्लिप फ्लॉप, ठीक है। यहीं से अगर हम देखते हैं कि हमने क्लॉक पल्स अप्लाई की तो ये हमारा फ्लिप फ्लॉप बन गया। अब इसमें हमने क्या कहा, यहाँ हमने सिंपल से बात कही है कि सर्किट में जो चेंज आया है वो सिंपल सा चेंज कहाँ से आया है, ये डी इनपुट दिया और नीचे वाले इनपुट पर हमें कैसे देना है, कॉम्प्लीमेंटेड इनपुट देना है, तो यहाँ नॉट लगा दिया, ये डी बार हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह का आप लोगों का क्या है सर्किट है आपका, किसका, डी फ्लिप फ्लॉप का, तो ठीक है। फिर बात करता हूँ स्टूडेंट इसके ट्रुथ टेबल की भी, इसकी सत्यता सारणी को भी अगर हम देखते हैं तो हमने सिंपल से बात कही, ठीक है, कि मैं किस तरह से इसको लेकर चल रहा हूँ। मैंने सिंपल बात कही कि ये इनपुट डी है आपका और यहाँ next state Q N plus one single input आपका। तो यहाँ से हमने क्या कहा, अगर डी जीरो होगा तो इस स्थिति में नेक्स्ट स्टेट पर क्या आएगा, जीरो आएगा। ये सिंपल क्या होगा आपका, रिसेट होगा, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हैं जीरो और ये वन हो जाएगा। अगर ये वन होगा तो इस स्थिति में ये क्या आएगा आपका, वन आएगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सेट कहते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल हमारी क्या बन गई, ट्रूथ टेबल बन गई, सिंगल इनपुट था। अच्छा, यहीं से एक दो क्वेश्चन और हमारे तैयार होते हैं कि अगर मैं डी फ्लिप फ्लॉप को देखूं भी, ठीक है, तो डी फ्लिप फ्लॉप को और क्या कहते हैं, इसी को हम लोग डेटा फ्लिप फ्लॉप भी कहते हैं, ठीक है, इसी को ट्रांसपेरेंट फ्लिप फ्लॉप भी कहते हैं। यही हमारा क्या होता है, ट्रांसपेरेंट या डेटा फ्लिप फ्लॉप भी होता है, ठीक है, या डेटा ट्रांसफर फ्लिप फ्लॉप भी इसको हम कहते हैं। वहीं अगली बात अगर मैं यहाँ से जोड़ता हूँ कि इसके लिए कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को अगर मैं देखता हूँ तो ये सिंपली कैसे आता है स्टूडेंट आपका, Q N plus one is equal to simple क्या आता है आपका, डी आता है, कि जो आप इनपुट अप्लाई करेंगे वही आगे क्या होगा आपका, पास होगा। इसको और क्या कहते हैं, डेटा फ्लिप फ्लॉप भी कहते हैं, ट्रांसपेरेंट फ्लिप फ्लॉप भी कहते हैं, या फिर आपका इसी तरह से इसी का जो एक और नाम आता है वो है स्टूडेंट आपका डेटा ट्रांसफर फ्लिप फ्लॉप, ठीक है, यही हमारा क्या होता है, डेटा ट्रांसफर फ्लिप फ्लॉप भी होता है।
ठीक है, अब देखें, ये तो था स्टूडेंट आप लोगों का डी फ्लिप फ्लॉप, यहाँ से हम लेकर भी चले थे, तो ये हमारा कौन सा फ्लिप फ्लॉप था, डी फ्लिप फ्लॉप था। लास्ट फ्लिप फ्लॉप जो बचता है स्टूडेंट आप लोगों का इसी कैटेगरी में, अगर मैं एक और फ्लिप फ्लॉप को, जनरल फ्लिप फ्लॉप को लेकर चलता हूँ तो वो है स्टूडेंट हमारा, यहीं से अगर मैं कहूँ भी T flip flop, toggle flip flop भी जिसको हम कहते हैं। ध्यान से देखेगा, यहाँ से मैंने क्या कहा, या इसको इसी तरह से मैं लेकर चलता हूँ, मैंने यहाँ से टी फ्लिप फ्लॉप को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये देखेगा, यहाँ मैंने इस तरह से ये बनाया, तो मैंने कहा कि नेक्स्ट जो हमारा फ्लिप फ्लॉप है, अगला जो हमारा फ्लिप फ्लॉप है, ये हमारा टी फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, ये आपका टी फ्लिप फ्लॉप। तो टी फ्लिप फ्लॉप की सबसे बड़ी बात आती है, सबसे पहले इसके नाम को ही थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं, समझते हैं कि इसका नाम हमें क्या इंडिकेट करता है। ठीक है, तो टी फ्लिप फ्लॉप के लिए हमने सबसे पहले बात कही कि इसको क्या कहते हैं हम लोग, टॉगल फ्लिप फ्लॉप भी कहते हैं। ठीक है, टी फोर हमने क्या कहा कि ये हमारा क्या होता है, टॉगल फ्लिप फ्लॉप भी होता है। ठीक है, तो ये सबसे पहली बात आई कि टॉगल फ्लिप फ्लॉप। दूसरी बात मैंने यहीं से कही कि ये आप लोगों का एडवांसमेंट था जे के फ्लिप फ्लॉप का, और हमें अक्सर क्वेश्चन भी पूछता है कि सिंगल इनपुट जे के फ्लिप फ्लॉप, कि सिंगल इनपुट के जे के फ्लिप फ्लॉप को क्या कहते हैं। तो सिंगल इनपुट का जो जे के फ्लिप फ्लॉप होता है उसे क्या कहते हैं, टी फ्लिप फ्लॉप कहते हैं। अब सिंगल इनपुट था तो हमने कहा पहले हम जे के फ्लिप फ्लॉप को बनाते हैं। तो जब जे के फ्लिप फ्लॉप को बनाया था तो आपको याद होगा कुछ इस तरह से, पहले एस आर फ्लिप फ्लॉप था आपका, तो ये हमने एस आर फ्लिप फ्लॉप बनाया। फिर एस आर फ्लिप फ्लॉप में ही कुछ एडवांसमेंट था तो वो भी दिखाते हैं कि अगर मैं सिर्फ इतने सर्किट को देखूं तो ये एस आर फ्लिप फ्लॉप था, ये आ गया क्यू एन बार और ये था क्यू एन। तो यहाँ हमने कहा भी था कि एस इज इक्वल्स टू क्या था आप लोगों का, J into Q N bar था। ठीक है, यहाँ से ये जे था। ठीक, ऐसे ही हमने क्या कहा था कि यहाँ से हमारा कैसे हो रहा था, आर इंटू के क्यू, वो के इंटू क्यू एन। तो ये हमने कहा था कि ये के है आपका क्यू एन आ जाएगा। यहाँ से हमारी क्या लगी हुई थी, ये अपना क्लॉक पल्स लगा हुआ था सी के। ठीक है, अब हमने क्या कहा कि इसमें हमें क्या करना है, सिंगल इनपुट देना है। तो मैंने सिंपल सी बात क्या कही कि ये दोनों इनपुट को बस आपस में कनेक्ट कर देना है और ये टी इनपुट हो गया आपका। तो यही हमारा क्या बन गया स्टूडेंट, आपका टी फ्लिप फ्लॉप बन गया। आप इसके ट्रूथ टेबल भी बनाएंगे तो सिंगल इनपुट है और नेक्स्ट स्टेट आपकी डायरेक्टली आएगी। ठीक है, तो अगर इनपुट जीरो होगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा कि अगर इनपुट जीरो है तो जीरो इनपुट पर क्या होता था स्टूडेंट आप लोगों का, होल्ड स्टेट होती थी, प्रीवियस स्टेट आएगी, क्यू एन आउटपुट पर आएगा। यही अगर वन होता है तो ये इस स्थिति में क्या होता आपका टॉगल होता था, इसका मतलब प्रीवियस स्टेट के आउटपुट का कॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट हमें मिलेगा। ये कुछ इस तरह से था। नेक्स्ट बात आती है इसके कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन की। तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन अगर आप लिखेंगे तो ये बनती है Q N plus one is equal to T XOR Q N. ये हमारी क्या आ जाती है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ जाती है कि कुछ इस तरह से अगर मैं रिप्रेजेंट करूं तो ये अपना क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन होता है।
कि Q N plus one is equals to T XOR Q N, ठीक है। तो ये हमारे क्या स्टूडेंट आपके जनरली अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमारे क्या होते हैं, चार स्टैंडर्ड फ्लिप फ्लॉप होते हैं जिनको जनरली हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। सबसे पहला हमारा एस आर फ्लिप फ्लॉप था, ठीक है, फिर जे के फ्लिप फ्लॉप था। एस आर के एडवांसमेंट पर ही ये सब चले कि यहाँ आपका इनवैलिड स्टेट को हटाने के लिए जे के आया, फिर जो दो स्टेट आ रही थी उनको हटाने के लिए डी फ्लिप फ्लॉप आया, फिर इसके बाद हमने क्या कहा कि जे के को सिंगल इनपुट अगर बनाया तो टी आया। तो हमें अक्सर क्वेश्चन पूछता भी है कि टॉगल कंडीशन किस फ्लिप फ्लॉप में अकर करती है। तो मैंने पहले भी कहा था आप लोगों से कि टॉगल जो कंडीशन होती है वो सिर्फ दो ही फ्लिप फ्लॉप में, टी फ्लिप फ्लॉप में और आपके जे के फ्लिप फ्लॉप में अकर करती है, बाकी किसी भी फ्लिप फ्लॉप में नहीं अकर करती। तो ये था स्टूडेंट आप लोगों का कंप्लीट फ्लिप फ्लॉप। और इसी तरह की चीज़ें स्टूडेंट आप लोगों को जब हमारी रेगुलर OFFLINE CLASSES स्टार्ट होंगी तो इसी तरह की चीज़ें, ये तो मैंने आपको शॉर्ट नोट्स भी बनाकर दिखाए, बाकी इससे पहले के सेशंस में मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस भी किया था कि डिटेल में हर एक टॉपिक को हम लोग किस तरह से लेकर चलेंगे, किस तरह से हम लोग डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो एक एक चीज़ ये इसी तरह से स्टूडेंट आपकी जब फर्स्ट मई से आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी वहाँ पर भी चलेंगी। तो आप लोग इस सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बाकी साथ के साथ स्टूडेंट जिन स्टूडेंट्स ने ऑफलाइन बैच में एडमिशन लेना है और अभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन ज़रूर करें। किसी भी तरह की हेल्प के लिए अगर कोई चीज़ नहीं समझ आ रही है तो हेल्पलाइन नंबर भी दिए हुए हैं, बाकी डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है, आप लोग कॉल कर सकते हो, प्रॉपर डिटेल ले सकते हैं कि क्या फैसिलिटी है, क्या क्या चीज़ें हैं और किस तरह से आगे की चीज़ें रहने वाली हैं। तो आज के सेशन को इतना ही रखते हैं स्टूडेंट हम लोग आज के लिए। Thank you students.